नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, आपने देखा होगा कि अभी लालू यादव का एक ऑडियो वायरल हुआ था, जिसको लेकर के पूरे देश में सभी राजनीतिक पार्टियां काफ़ी ज़्यादा सियासत करने लग गई थी और इसी के बाद दोस्तों पूरी तरह से लालू यादव की परेशानी बढ़ गई और कहा जा रहा था कि लालू यादव को जेल में जो सुविधाएं मिलती थी वो भी मिलना बंद हो गई। तो एक बार फिर से दोस्तों इसी को लेकर एक बहुत बड़ी खबर आ रही है, बहुत ध्यान से सुनना। दोस्तों, चारा घोटाला मामले में सजायाफ्ता लालू यादव प्रसाद की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। जेल से बीजेपी विधायक को फोन किए जाने के मामले में अब पुलिस ऑडियो की फोरेंसिक जांच कराएगी। लालू प्रसाद से जुड़े जेल के फोन कांड मामले में रांची पुलिस ने अब ऑडियो की फोरेंसिक जांच कराने का फैसला किया है। इसके लिए बेरियातू पुलिस जल्द ही एसपी को आवेदन देगी। आपको बता दें कि बारियातू थाने में बीजेपी के स्थानीय नेता अनुरंजन अशोक की तरफ से एक प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। पुलिस कंप्लेन में यह आरोप लगाया गया है कि लालू प्रसाद ने बीजेपी के विधायक लल्लन पासवान को खोल पर प्रलोभन दिया और बिहार विधानसभा से अनुपस्थित रहकर स्पीकर के चुनाव में समर्थन देने को कहा है। अब बरियातू पुलिस इस मामले में एसएसपी से फोरेंसिक जांच के लिए अनुमति लेने की तैयारी में है। एसएसपी की तरफ से अनुमति मिलने के बाद तत्काल ऑडियो की फोरेंसिक जांच की जाएगी। जी हां, अब जो लालू यादव की ऑडियो वायरल हुई थी, अब उस पर दोस्तों फोरेंसिक जांच होने वाली है, जिसमें लालू यादव बहुत बुरी तरह से फंसने वाले हैं। और अगर ये सारी बातें सच पाई जाती हैं कि ऑडियो पूरी तरह से रियल हुई, तो इसके बाद तो लालू यादव की और ज़्यादा परेशानी बढ़ सकती है। और आप देखेंगे कि जहां लालू यादव सीएम बनने के अपने बेटे के सपने देख रहे थे, वो पूरी तरह से चकनाचूर भी हो सकते हैं। तो यही था इस वीडियो में। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।